नमस्कार फ्रेंड्स, मैं राज अपने Paper Hacker चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर और उत्तर की ओर। सब्जेक्ट जो हो जाता है वह आपका देखिए यहाँ पॉलिटी हो जाता है। सब्जेक्ट क्या हो जाएगा? पॉलिटी, ठीक है। सब्जेक्ट हो जाएगा पॉलिटी, ठीक है। बीए पार्ट टू, ठीक। सेमेस्टर क्या हो जाएगा? वह 3rd semester हो जाएगा, ठीक है। Subject polity BA part two semester third, clear है। तो इसमें जो है बच्चों आपको जो है लॉन्ग टाइप क्वेश्चन और short type question, short type question दोनों कंप्लीट कराया जा रहा है। प्रश्न नंबर एक से दो तक जो है पिछले वीडियो में मैंने कंप्लीट करा दिए हैं, वो आप लोग ध्यान से देख लेंगे, कंसंट्रेट होके उस वीडियो को देखना बिल्कुल नहीं भूलिएगा दोस्तों। तो आप लोग को किस टाइप से क्वेश्चन करने हैं एग्जाम में मैंने पिछले वीडियो में बताए हुए हैं, फिर से बता दे रहा हूं। आपको जो है पहले उत्तर लिखना है, उत्तर लिख के फिर उसकी जो है परिभाषाएं और प्रक्रिया लिखनी है, फिर कारक और परिणाम लिखना है, उद्देश्य लिखना है और लास्ट में परिणाम लिख के और टॉपिक वाइज प्रश्न उत्तर कंप्लीट करना है। दो दो लाइन छोड़ छोड़ के ऐसे लिखते जाना है और पेज भी फुल, टॉपिक वाइज उत्तर भी मिल गया और मार्क्स फुल मिल जाएंगे आपको, नो गारंटी है, ठीक है। तो चलिए प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर तीन क्या पूछ रहा है एग्जाम में पूछे इस टाइप से तो कैसे करेंगे हम लोग? कोई भी दिक्कत होगी, प्रॉब्लम क्रिएट होगी, आप लोग जो है क्या करेंगे कि उसका सॉल्यूशन बना के जो है उसमें दे देंगे। मैं सॉल्यूशन बना के दे दूंगा, आप लोग कमेंट जरूर कर देंगे, कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। वीडियो को एक बार सभी लोग लाइक, शेयर और ऑल सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा देंगे दोस्तों, ठीक है। तो प्रश्न नंबर तीन क्या कह रहा है, इस तरह देखिए आप, ठीक है। प्रश्न नंबर तीन क्या कह रहा है, संघ सरकार, संघ सरकार जो है, संघ सरकार के निर्माण की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। संघ सरकार के निर्माण की प्रक्रिया का क्या करना है, वर्णन करना हम लोग, ठीक है। उत्तर देखिए क्या कह रहा है, उत्तर क्या कह रहा है, संघ सरकार की साधारणतः दो प्रक्रियाएं हैं। संघ सरकार की दो प्रक्रियाएं हैं। क्लीन कर लेते हैं, अच्छे से देखते हैं। संघ सरकार की जो है साधारणतः दो प्रक्रियाएं हैं। कौन कौन प्रक्रिया है देखिए यहां, सम्मिलन तथा पृथक्करण। कौन कौन? सम्मिलन और पृथक्करण, समझ रहे हैं ना।
कतिपय स्वतंत्र और एवं सार्वभौम राज्य कुछ सामान्य उद्देश्यों जैसे स्वसुरक्षा, वारुपार आदि की प्राप्ति के हेतु परस्पर समझौता कर केंद्रीय शासन की स्थापना करते हैं। समझौता करके क्या करते हैं दोस्तों? केंद्रीय शासन व्यवस्था की स्थापना कर देते हैं। समझ रहे हैं ना? ठीक, स्थापना तो कर देते हैं, देख लिए हम। अब देखिए, स्थानीय महत्व के विषयों पर उनका ही पूर्ववत नियंत्रण रहता है। स्थानीय महत्व के विषयों पर क्या रहता है? उनका पूर्ववत नियंत्रण रहता है। उनकी सार्वभौमिकता सिमट कर केंद्रीय शासन में चली जाती है। सार्वभौमिकता जो है सिमट कर क्या होती है? केंद्रीय शासन में चली जाती है। पर कई क्षेत्रों में क्या होता है? उनकी स्वायत्तता बनी रहती है। कई क्षेत्रों में उनकी स्वायत्तता बनी रहती है। संघ निर्माण की यह प्रक्रिया सम्मेलन की प्रक्रिया कहलाती है। संघ निर्माण की यह प्रक्रिया जो होती है वह सम्मेलन की प्रक्रिया कहलाती है। ठीक है, विश्व के प्रमुख संघ जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रेलिया आदि, ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रेलिया आदि जो है इसी प्रक्रिया द्वारा निर्मित हुए हैं। इसी प्रक्रिया द्वारा, संघ द्वारा ही निर्मित हुए हैं। समझ रहे हैं ना? पृथक्करण की प्रक्रिया के अनुसार, पृथक्करण की प्रक्रिया के अनुसार क्या होता है बच्चों? एकात्मक राज्य के विभिन्न प्रांतों को अधिक स्वायत्तता प्रदान क्या करता है? अधिक स्वायत्तता प्रदान कर, अधिक स्वायत्तता प्रदान करके केंद्रीय सरकार को जो है केवल कुछ सामान्य विषयों की व्यवस्था का जो है उत्तरदायित्व दे दिया जाता है। कुछ समान व्यवस्थाओं की उत्तरदायित्व दे दिया जाता है उनको। ठीक, जैसे सुरक्षा, वैदेशिक नीति, व्यापार, आवागमन आदि। ठीक, इस प्रक्रिया द्वारा जो है एकात्मक सरकार को संघात्मक सरकार ने परिवर्तित कर दिया जाता है। एकात्मक सरकार को क्या किया जाता है? संघात्मक सरकार में परिवर्तित कर दिया जाता है। कनाडा, ब्राजील, भारत आदि संघों का निर्माण जो है इसी प्रक्रिया द्वारा हुआ है। इन सभी का निर्माण किया किस द्वारा होता है? इसी प्रक्रिया द्वारा संघों का निर्माण हो जाता है। ठीक है, समझ रहे हैं ना आप? इसी प्रक्रिया द्वारा जो है सभी का निर्माण हुआ है। ठीक है, संघ और राज्य मंडल, संघ और राज्य मंडल के अंतर्गत देखेंगे हम लोग इस संघ और राज्य मंडल के अंतर्गत क्या क्या होते हैं। ठीक है, संघ और राज्य मंडल के अंतर्गत देखेंगे क्वेश्चन आंसर।
टॉपिक दिख रहा है ना आपको, जैसे टॉपिक बना के दिखा रहे हैं और कर रहे हैं, इसी तरह एग्ज़ाम में करना है तो मार्क्स आपको अच्छे मिलेंगे। जब विभिन्न प्रभुत्व संपन्न राज्य कुछ निश्चित उद्देश्यों के लिए अंतर्राष्ट्रीय समझौता द्वारा एक संस्था की स्थापना करते हैं, क्या करते हैं? एक संस्था की स्थापना करते हैं तो उसे राज्यमंडल की संज्ञा दी जाती है। क्या दी जाती है? उसे राज्यमंडल की संज्ञा दी जाती है, समझ रहे ना? हॉल ने राज्यमंडल की परिभाषा देते हुए कहा है कि राज्यमंडल ऐसे स्वतंत्र और संप्रभु राज्यों का संघ है जो सदैव जो सदैव के लिए कुछ उद्देश्यों के हेतु अपनी स्वतंत्रता को त्याग देते हैं। अपनी स्वतंत्रता को क्या करते हैं? त्याग देते हैं, ठीक है? और वे साझे की, और वे क्या करते हैं दोस्तों? और वे साझे की सरकार में जो है इस प्रकार मिले होते हैं कि राज्यमंडल अंतर्राष्ट्रीय राज्य का स्वरूप धारण कर लेता है। राज्यमंडल क्या करता है? अंतर्राष्ट्रीय राज्य का स्वरूप धारण कर लेता है और अंतर्राष्ट्रीय प्रसिद्ध विधिवेत्ता ओपन हेम के शब्दों में जो है राज्यमंडल में कई संपूर्ण प्रभुत्व राज्य सम्मिलित होते हैं। राज्यमंडल में क्या होते हैं? कई संपन्न प्रभुत्व राज्य सम्मिलित होते हैं। ठीक, उनका राज्यमंडल बनाने का उद्देश्य होता है अपनी आंतरिक और वैदेशिक स्वतंत्रता को कायम रखने के लिए, अपनी आंतरिक और वैदेशिक स्वतंत्रता को कायम रखने के लिए तदर्थ वे एक प्रकार की अंतर्राष्ट्रीय संधि भी करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय संधि भी करते हैं वे एक प्रकार की। किस प्रकार की? उक्त उक्त में कह सकते हैं हम, देखिए यहाँ ध्यान दीजिए, उक्त उक्त संधि के द्वारा जो है संघ बनता है। उक्त संधि के द्वारा क्या बनता है? संघ बनता है, मतलब यूनियन। उक्त संधि के द्वारा यूनियन बनता है। उसके सदस्य राज्यों पर जो है कुछ, उसके सदस्य राज्यों पर कुछ जो है अधिकार अवश्य मिल जाते हैं, किंतु उक्त सदस्य राज्य के नागरिक किसी प्रकार राज्य मंडली संगठन के प्रति वफादार नहीं होते हैं। राज्य मंडली संगठन के प्रति क्या होते हैं? वह वफादार नहीं होते हैं। ठीक, बहुत से विद्वान संघ और राज्यमंडल को एक ही मानते हैं। बहुत से विद्वान क्या करते हैं? संघ और राज्यमंडल को जो है एक ही मानते हैं। इसके दो मुख्य कारण हैं। पहला यह है कि दोनों शब्द एक धातु से निकले हैं। दोनों शब्द क्या है? एक धातु से निकले हैं। ठीक है, दूसरा कारण, दोनों शासन व्यवस्थाओं के बीच अनेक समानताएँ हैं। दोनों शासन व्यवस्थाओं के बीच क्या है? अनेक समानताएँ दी गई हैं। जैसे संघ और राज्यमंडल दोनों का निर्माण विभिन्न, दोनों का निर्माण क्या हुआ है? दोनों का निर्माण जो है विभिन्न राज्यों के कुछ उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु सम्मिलित से, सम्मिलन से होता है। विभिन्न राज्यों के कुछ उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु सम्मिलन से होता है, ठीक है। दोनों में दोनों में जो है एक केंद्रीय शासन की स्थापना होती है। दोनों में क्या होती है? एक केंद्रीय शासन की स्थापना होती है। देखिए, फिर भी दोनों पद्धतियों में हम कहते हैं कि मौलिक अंतर है। दोनों पद्धतियों में क्या है? मौलिक अंतर है। किस प्रकार मौलिक अंतर है? देखिए यहाँ, ठीक है, देखिए यहाँ फिर पॉइंट बनाया, फर्स्ट नंबर पॉइंट। इसी तरह आप लोग भी पॉइंट बनाएँगे, पॉइंट बनाना बिल्कुल नहीं भूलेंगे, तभी तो मार्क्स मिलेंगे आपको। संघ शासन की इकाइयां स्वतंत्र तथा संप्रभुता संपन्न नहीं होती हैं। संप्रभुता संपन्न बिल्कुल नहीं होती है। संघ निर्माण के पश्चात उनकी संप्रभुता केंद्रीय सरकार को सौंप दी जाती है। क्या की जाती है? केंद्रीय सरकार को सौंप दी जाती है। इसके विपरीत राज्य मंडल के, राज्य मंडल के जो है सदस्य राज्य स्वतंत्र तथा संप्रभु होते हैं। वे न तो नए राज्य का निर्माण करते हैं और न ही अपनी संप्रभुता का त्याग। नए राज्य का निर्माण भी नहीं करते हैं और अपनी संप्रभुता का त्याग भी नहीं करते हैं, ठीक है। सेकंड पॉइंट, पॉइंट बनाया, सेकंड पॉइंट इसी तरह बनाते चलेंगे और दो लाइन छोड़ देंगे, तब पॉइंट बनाएंगे, तो पेज इस तरह फुल होंगे आपके, ठीक है। संघात्मक शासन में एक राष्ट्रीयता होती है, संधियां होती है और संघीय नागरिकता भी होती है। क्या होती है? संघात्मक शासन में राष्ट्रीयता होती है, संधियां होती हैं और क्या होती है? संघीय नागरिकता भी होती है, समझ रहे ना। लेकिन राज्य मंडल में न एक राष्ट्रीयता होती है और न एक नागरिकता और न एक संघीय न्यायपालिका होती है, ठीक है। देखिए यहां, और न ही व्यवस्थापिका होती है, और न ही क्या होती है? व्यवस्थापिका ही होती है, समझ रहे हैं ना आप। चलिए देखिए, व्यवस्थापिका भी नहीं होती है। अब देखिए कह रहा है कि तात्पर्य यह है कि संघात्मक व्यवस्था एक जो है, संघात्मक व्यवस्था एक क्या है? संघात्मक व्यवस्था एक पूर्ण राष्ट्र की रचना करती है। संघात्मक व्यवस्था जो है एक पूर्ण राष्ट्र की रचना करती है, जबकि राज्य मंडल केवल एक सामान्य संगठक का है। राज्यमंडल क्या है? जो एक सामान्य संगठक का एक अंग है, ठीक है। थर्ड पॉइंट देखेंगे, संघ की रचना का आधार एक संविधान होता है जो संघ, जो क्या करता है, जो संघ तथा एकक राज्यों के पारस्परिक संबंध एक निर्माण करता है। जो संघ एक राज, एकक राज्यों के पारस्परिक संबंध का भी निर्माण करता है। इसके विपरीत राज्यमंडल की रचना का आधार कोई संविधान, राजमंडल की रचना का आधार जो है कोई संविधान नहीं है। यहाँ एक अंतर्राष्ट्रीय संधि या समझौता किए जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय संधि और समझौता किए जाते हैं। फोर्थ पॉइंट देखिए, संघ शासन एक अस्थायी व्यवस्था है, राज्यमंडल अस्थायी है। संघ शासन क्या है? संघ शासन व्यवस्था जो है यह एक अस्थायी मंडल है और राज्य मंडल जो है वह क्या है? अस्थायी। देखिए इस तरह संघीभूत इकाइयां संघ राज्य से पृथक नहीं हो सकती। संघीभूत इकाइयां जो है संघ राज्य से पृथक नहीं हो सकती हैं, जबकि जबकि जो है राज्य मंडल के सदस्य राज्यों को उससे पृथक होने का अधिकार है। राज्यमंडल के सदस्य को क्या है? राज्यों से उससे पृथक होने का अधिकार प्राप्त। उद्देश्य पूर्ति के बाद जो है राज्यमंडल भंग भी किया जा सकता है। उद्देश्य पूर्ति के बाद क्या किया जा सकता है? राज्यमंडल जो है भंग भी किया जा सकता है। ठीक है, उद्देश्य अगर पूर्ति हो जाए तो। अब पांच नंबर पॉइंट देखिए क्या कह रहा है, समझने वाली बात है। संघ शासन में यद्यपि केंद्रीय सरकार राज्यों के बीच समझौता का परिणाम है, फिर उसका आधार संविधान है। अवयवी इकाइयां न तो उसे नष्ट कर सकती हैं और न तो संवैधानिक संशोधन के बिना उसके अधिकारों में कमी बेशी ही की जा सकती है। ठीक है, इसके विपरीत राज्यमंडल का केंद्रीय शासन यंत्र, राज्यमंडल का क्या है? केंद्रीय शासन यंत्र जो है सदस्य राज्यों द्वारा नष्ट किया जा सकता है, सदस्य राज्यों द्वारा नष्ट किया जा सकता है और उसकी शक्तियों और उसकी शक्तियों का जो है को घटाया और बढ़ाया भी जा सकता है। ठीक है, निष्कर्षतः यह निकलता है, क्या निकलता है निष्कर्षतः? निष्कर्षतः राज्यमंडल एक ढीला ढाला संघ है। राज्यमंडल क्या है? एक ढीला ढाला संघ है। और आज की आज की जो है आज की प्रवृत्ति पूर्ण संघ शासन की ओर है। राज्यमंडल भी संघ में परिवर्तित होते जा रहे हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका और स्विट्जरलैंड में जो है राज्यमंडल के स्थान पर संघ शासन की स्थापना है। ठीक है, संयुक्त, इसका उदाहरण देना होगा तो संयुक्त राज्य अमेरिका और स्विट्जरलैंड आराम से आप दे सकते हैं हम लोग। ठीक है, तो इस तरह लगभग आपकी प्रश्न नंबर तीन कंप्लीट हो जाती है। ठीक है, तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन लेकर हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपको।
और वीडियो अच्छी लगेगी तो एक बार वीडियो को इतनी मेहनत तो करनी पड़ती है आप लोग के लिए बच्चों। नोट्स अपने हाथों से बनाकर ये तैयार किए जाते हैं आप लोग के लिए, ठीक है? तो एक बार भी चैनल को लाइक ज़रूर आप कर देंगे, लाइक शेयर और ऑल सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा देंगे दोस्तों, ताकि पिछले वीडियो भी आपको प्राप्त हो सके। ऑल सब्सक्राइब का बटन दबा देंगे तो आपको सारी वीडियो की नोटिफिकेशन और वीडियो उपलब्ध हो जाते हैं, ठीक है? तो इतना तो आप कर सकते हैं ना मेरे लिए, ठीक है? तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फोर्थ नंबर क्वेश्चन लेकर लेकर। तब तक के लिए thanks for watching, thanks to all of you, thank you very much.